गुड मॉर्निंग प्रेप क्लास आज हम हिंदी पढ़ने जा रहे हैं प्रिवेस क्लास में आपको हमने जो होमाग दिया था यह स्वर आपको दी थी यह वाला पेज भी आपको फास्ट चित्रों देखके पहला अक्षा लिखना था यह भी आपको दिया था फिर वैंजन यह जो है वैंजन दिये थे और उसका एक्सेसाइज भी हमने कराया था यह जो फिलाप्स है चित्रों देखके फास्ट लेटर लिखना है यह सब अपने इसी बुक में किये हैं और आपके नोट बुक में जो होमाग दी थी वो था स्वर और वैंजन आपको यह विल डू इट व अब दो सब्ध आप आप अल्री प्रिव्यर्स क्लास में पढ़ चुके हो जो चित्रों देख रहे हो उसी का आप नीचे जोड़के लिख ना है जैसे के घर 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 फिर फल FE ल फल क्या है रठ यह क्या है हाणला हल फिर न ल नल फिर है बस बस फिर थन तो ना थन तठ न, थन, ट, ब, ट, ब, व, न, वन, तो हमने क्या पढ़ा, दो अक्सर वाले सब, वो भी बिना मात्रा वाला, तो हमने यह जो लेके, यहां से लेके, यहां तक जो हमने पढ़ा, आप इस बुकी के अंदर आप रिड करोगे, और यह पे भी आपको दो अक्सर वाले सब दिया है ये जोड जोड से आप read out करोगे और next page में देखो दो अक्सर वाले शब्द से ही कुछ sentence बना है क्या है यश डर मत अब सच कह चल मत कर अब घर चल जै अब नल पर जल भर ये देखो सब के सब दो अक्सर वाले शब्द है नेक्स्ट क्या है रत पर चर कर घर चल फल चक कर मत तक चल जट पर नल पर चल कर जल भर ये सब जो है दो अक्सर वाले शब्द नेक्स्ट क्या है नेक्स्ट में इसी बुक के अंदर आपको फिलप्स करना है नीचे कुछ पिक्चर दिया गया है, उसी पिक्चर को देखते हुए आपको यहाँ पे दो अक्सर वाले शब लिखना है, जैसे गज, यह क्या है फल, तो फल, रत, रथ, यह क्या है आग, अग, तो यह से करके आप इसको इसी बुक के अंदर यह कम्प्रिट करोगे, नेक्स्ट के है, खाली स्थानाई, यहाँ पे आपको दो अक्सर वाले शब लिखावा है, आपको कैसे लिखना है, देखो एक करके दिखा है, जैसे जल, कैसे लिखा, ज, प्लस, ल, तो आप भी लिखोगे, ऐसे करके नीचे वाला, ब, स, बस, तो कैसे लिखोगे, ब, प्लस, स, बस, जैसे Гज, क, प्लास ज, गज, श, श, ब्लास क, श, यह कहे है, अब, अ, प्लास ब, अब, तो यह साड़ि, जैसे मैं मैंने किया, यह आपको खुद करना है, आपकी इसी बुख के अंदर आपको खुद करना है, नेग्स्ट क्या है? नेग्सट है नीचे दिये गए अक्षरों से बिना मातरा के दो अक्षर अले शब लेखो क्या है? एक तो पहला अक्षर लिख दया, दूसरा अक्षर घर फिर क्या है? घर हो गया, फिर बश बस, छ त चत, च ल चल, ह ल, र, र, फल फल ये सारे दो अक्षरली शब इसी में आपको फिलप्स करना है मैं ने दो लाइन कर दिया बाकि आप इसी बुक्स के अंदर फिलप्स करोगे चित्र पहचना आज छुटे अक्षरों को लिखो देखो इहां पर कुछ चित्र दिया गया है और एक एक अक्षर लिखावा है जो अक्षर नहीं लिखाए वो आपको लिखना है जैसे किसकी चित्र है ये फल की स्रेफ फल लिखाए तो कौनसा अक्षर चुटा है ला तो आप यहां पर लुखोगे यह kis की चित्र है बस तो एक अक्षर यहां पर 6 लिखाए तो कौन सा नहीं लिखा ba तो आप यहां पर लिखोगे यह किसकी चित्र है नल की तो यह में एक अक्षर लिखा यह न रुखा है न दूसरा आपको खुद करना है तो जो भी करोगे आप इसी बुक्स के अंदर यह वाला पेज यह आपका होमक रहेगा इसमें और यह वाला पेज भी आपको इसमें करना है इसी बुक्स के अंदर ही करना है यह आपको होमक करना है और यह भी आपको रिड़ाउट करना है और लावडली और clearly, ओके, यह इसी book का homework है, now next, notebook में, notebook में same to same हमने homework डाला है, notebook में दो अक्षराले शब्द देखो, मैं आपने लिखा है, जैसे मैं आपने घर, घर लिखा, फाल, फाल लिखा, ना प्लस, लाल, डान लिखा, बाप प्लस, बस लिखा, वैसे जैसे मैं आपने लिखा, आपकी यहाँ पर लिखना है, दो अक्षराले कुछ शब्द आप यहाँ पर खुद लिखोगे, कुछ भी दो अक्षराले शब्द यह आपका homework है, ओके, तो आपका homework मैं फिर से repeat कर रही हूँ, notebook के अंदर दो अक्षराली शब्द आप लिखोगे, और books के अंदर, दो अक्षराली जो है यहां पर फिलाफ्स जो भी है इसी बुक्स के अंदर आप फिलाफ करोगे ओके थैंक यू